आकाशे बिजली की चमक से छात्रा की आखों की गई रोश्णी परिजनों ने की इलाज के लिए आर्थिक मदद की मार्ग जासी के मउरानीपूर तहसिल के अंतरकत आने वाले ग्राम बोड़ा में रहने वाली सत्रहा वर्षे रोश्णी पुत्री रमेश जो की कक्षा आटव जहां से चेकचा को ने उसे जासी मेडिकल रैफर कर दिया जासी में कुछ दिन इलाज कराने के बाद परिजन वापस लोटकर खळा आ गए घर आय परिजनों ने बताया कि चार दिन तक जासी में रोश्णी का इलाज कराया लेकिन कोई भी लाप इलाज के दोरान नहीं हु तो वहीं परिजनों के द्वारा आर्थिक हालात को देखते हुए प्रिशासन से रोशनी के लाज के लिए आर्थिक मदद की मांग की गए इसके साथ ही परिजनों को अब रोशनी के भविश्य के बारे में भी चिंता सतानी लगी आमित राजपूर की रिपोर्ड कि आप क्या कर रहें थी उस टाइम विटाप खीत प्राइब पकनी चलाए थी पेड़ के ने चे बेड़ती हूं वहां पर गिरी हो अच्छा तो फिर क्या हो गया आपको फिर आना पता नहीं है अच्छा दिख नहीं रहा कितने पड़ती हूं आप आठ नहीं है